नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके सामने एक छोटी सी कथा लेकर आई हूँ, सत्संग का महत्व। तो चलिए कथा शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक बहुत बड़ा चोर था। जब वो मरने लगा तो उसने अपने बेटे को बुलाकर नसीहत दी कि अगर तुझे चोरी करनी है तो तू किसी भी महात्मा के सत्संग, गुरुद्वारे, धर्मशाला या धर्म स्थान पर मत जाना, हमेशा इनसे दूरी बनाकर रखना। और दूसरी ये नसीहत दी कि अगर तुम कभी चोरी करते हुए पकड़े जाओ तो कभी भी अपना जुर्म मत मानना कि तुमने चोरी करी है। लड़के ने अपने पिता को वादा किया कि हाँ, मैं ऐसा ही करूँगा। अब इसके बाद लड़का रोज रात को चोरी करता रहा। एक बार उस लड़के ने चोरी करने के लिए किसी घर में ताले तोड़े। घर वाले जाग गए। उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। आगे पहरेदार खड़े थे पहरेदार थे तो दूसरी तरफ घर वाले। अब चोर बचकर जाए तो कहाँ जाए। फिर भी उसने किसी तरह भागने का रास्ता निकाल ही लिया। रास्ते में जब वो भाग रहा था तो एक धर्मशाला पड़ती थी। उसे अपने बाप की सलाह याद आ गई कि धर्मशाला में नहीं जाना, लेकिन वो अब जाए भी तो कहाँ जाए। आखिर उसने सोचा कि मौका देखना चाहिए और धर्मशाला में चला गया। बाप का आज्ञाकारी बेटा था। उसने कानों में अपनी दोनों उंगलियां डाल ली कि सत्संग के वचन मैं कानों में नहीं पड़ने दूंगा, क्योंकि मैंने अपने पिता को वादा किया है। तो उसने अपने कानों में अपनी दोनों उंगली डाल ली ताकि वो सत्संग ना सुन पाए। अब दोस्तों, मन तो आपको पता है कैसा होता है, जिस काम के लिए मना करो मन तो बस वही काम के लिए भागता है। अब कानों को बंद कर लेने पर भी चोर के कानों में यह वचन पड़ गए कि देवी देवताओं की परछाई नहीं होती। वहाँ पर सत्संग चल रहा था और इसने कान बंद कर रखे थे, लेकिन फिर भी उसके कानों में थोड़ी सी आवाज़ आ गई कि देवताओं की परछाई नहीं होती। उसके मन ने कहा कि परछाई हो ना हो, मुझे इससे क्या। फिर मैंने ये वचन जानबूझकर थोड़ी ना सुने हैं, अनजाने में मेरे कानों ने सुन लिया है। उसने अपने पिता को सफाई देते हुए मन ही मन कहा कि मैंने जानबूझकर नहीं सुना ये सब, ऐसे ही सुन लिया मेरे मन ने, मैंने तो कान बंद कर रखे हैं। अब इधर घर वाले और पहरेदार पीछे लगे हुए थे। किसी ने बताया कि चोर धर्मशाला में है। पूरी धर्मशाला की जांच हुई और वह पकड़ा गया। उसकी खूब पिटाई भी हुई, लेकिन उसने माना नहीं कि उसने चोरी करी है। पहले के ज़माने में जब तक अपराधी खुद ना मान ले कि उसने अपराध किया है, तब तक उसे सज़ा नहीं दी जा सकती थी।
उसे खूब मार पड़ी, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं माना कि उसने चोरी करी है। आखिर उसने अपने पिता को वादा जो किया था कि वो कितनी भी मार खा लेगा, लेकिन कभी नहीं मानेगा कि उसने चोरी करी है। अब जो राजा था उसे पता था कि चोर को देवी देवताओं की पूजा करते हैं, देवी की आराधना करते हैं। सिपाहियों ने एक ठगनी की सहायता ली, उसे बुलाया गया। तो ठगनी ने कहा कि मैं इसे मना लूँगी और कहलवा दूँगी कि चोरी इसी ने ही की है। उस ठगनी ने देवी का एक भेष धारण कर लिया और दो नकली बाहें भी लगा ली, चारों हाथ में चार मशालें जला ली और नकली शेर की सवारी भी कर ली। वह सिपाहियों के साथ मिली हुई थी, इसलिए जब वो आई तो उसको यह भी बताया गया था कि जेल के दरवाजे कड़क कड़क करके खुल जाएँगे। सब कुछ पहले से ही तय था कि ठगनी जब माता का वेश धारण करके आएगी तो जेल के दरवाजे अपने आप खुलते जाएँ, और हुआ भी ऐसा। और अब जब आदमी किसी मुसीबत में फंस जाता है दोस्तों, तो अपने इष्ट देव को ही याद करता है। और इसलिए अब चोर भी उस समय देवी को याद कर रहा था। अचानक से दरवाज़ा खुल गया और अंधेरे कमरे में एकदम रोशनी हो गई। अब जो ठगनी देवी का रूप धारण करके आई थी, उसने एक खास अंदाज में कहा, देखो भक्त, अगर तूने मुझे याद किया और मैं आ भी गई, तूने अच्छा किया जो तूने चोरी नहीं बताई। तूने अगर चोरी की है तो तू मुझे सब कुछ सच सच बता दे, मुझसे बिल्कुल ना छिपाना, मैं तुझे फ़ौरन आज़ाद करा दूंगी। चोर देवी का भक्त था, अपने इष्ट को सामने खड़ा देखकर बहुत खुश हुआ और मन में सोचा कि मैं इसको सच बता दूं। अभी वह बताने के लिए सोच ही रहा था कि उसकी नज़र देवी की परछाई पर पड़ गई। तो उसे फ़ौरन सत्संग का वो वचन याद आया जो उसने सुना था कि देवी देवताओं की कोई परछाई नहीं होती। उसने देखा कि इसकी तो परछाई है। चोर फटाफट समझ गया कि ये देवी नहीं कोई छल है। यह सोचकर वह रुक गया और बोला, माँ, मैंने चोरी नहीं की। अगर मैंने चोरी की होती तो क्या आपको पता ना होता? आप तो सर्वव्यापी हैं, आप तो सब जानती हैं। अगर मैंने चोरी की होती तो आपको तो पता ही होता। मैंने कोई चोरी नहीं की। अब ठगनी के कहने पर जेल के बाहर बैठे सिपाही चोर और ठगनी की बात सुन रहे थे। उनको और ठगनी को अब विश्वास हो गया कि इसने चोरी नहीं करी थी।
और फिर राजा ने उसे आज़ाद कर दिया। अब जब चोर आज़ाद हुआ तो उसने सोचा कि जब सत्संग का सिर्फ एक वचन सुना तो मैं जेल से छूट गया। अगर मैं सारी उम्र सत्संग सुनूं तो पता नहीं मुझे क्या क्या मिल जाए। अब जब ये ख्याल आया तो वह रोज़ सत्संग में जाने लगा। के बाद उसने चोरी को हमेशा छोड़ दिया और एक अच्छा जीवन जीने लगा। तो दोस्तों, है ना कितनी प्यारी कहानी। इसीलिए कहते हैं कि सत्संग के बराबर तो कुछ भी नहीं है। इसीलिए दोस्तों, आप भी अपने जीवन में कुछ ना कुछ सत्संग जरूर सुना करें। थोड़ा सा ही सुने, चाहे पाँच मिनट के लिए ही क्यों ना सुने, लेकिन सुने ज़रूर। पता नहीं सत्संग के शब्द आपके कब काम आ जाए। तो चलिए मैं अगली कहानी में आपके साथ फिर मिलूंगी।